पिछले एपिसोड में हमने देखा कि वांग हाओ के पास योशे की मास्टर आती है, जो कि उसे योशे को बचाने का बोलकर वहाँ से गायब हो गई थी। पर इन सबसे वांग हाओ को पता लग जाता है कि योशे किसी बड़े खतरे में वांग हाओ ने तो मास्टर के पीछे लगे हुए लोगों को भी जान से मार दिया था। दूसरी तरफ़ हमें योशे को दिखाया जाता है, जो कि सच में अपने पवेलियन के खिलाफ जाकर उनके स्टूडेंट्स को मार रही थी। देख के लगता है कि जैसे कि वो किसी मुसीबत में है। इस एपिसोड की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि योशे की क्लैन मास्टर उसे रोक रही थी जाने से कहीं, जिस पर योशे का कहना था कि उसकी मास्टर दो दिनों से लापता है और उसे जाना है उसे ढूँढने। पर पवेलियन मास्टर को पता था कि शायद मास्टर कहाँ गई है। इस वजह से वो योशे को बहाने से रोकने की कोशिश कर रही थी कि कॉन्फ्रेंस स्टार्ट होने वाला है तो उसे और किसी चीज़ पे नहीं बल्कि अपनी प्रैक्टिस पे ध्यान देना चाहिए। पर योशे अपने मास्टर को ढूँढने के लिए काफ़ी ज़्यादा जिद पे अड़ी हुई थी। तो ये देखने के बाद चीफ एल्डर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को बोलती है कि वो योशे को जाकर पकड़ ले। पर योशे इमोर्टल लेवल पर पहुँच जाती है, जिसकी वजह से वो अपनी आँखों से ही पावर रिलीज़ करके अपने जूनियर सिस्टर्स को सुला चुकी थी। अब इससे पहले कि वो वहाँ से निकल पाती, उसके ऊपर मल्टीपल स्वॉर्ड अटैक होने लगते हैं और ये अटैक और किसी ने नहीं बल्कि क्लैन मास्टर ने किया था। वो भी अपने वीना का यूज़ करते हुए, वो तो एक स्पिरिचुअल लोटस से उसके ऊपर अटैक करने वाली थी। ये अटैक देखने में काफ़ी ज़्यादा खतरनाक लग रहा था, पर यूशे अपनी स्पिरिचुअल स्वॉर्ड को निकालते हुए कह रही थी कि ये सारे अटैक मेरे सामने किसी काम के नहीं है, क्योंकि मैं स्पिरिचुअल लेवल की नाइन्थ पर हूँ। और सच में यूशे के इस खतरनाक अटैक की वजह से क्लैन मास्टर काफ़ी बुरी तरीके से नीचे गिर गई थी और उन्हें जब पता लगता है कि यूशे नाइन्थ लेवल पर पहुँच गई है तो वो समझ जाती है कि बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गई है। वो तो खुश हो रही थी कि चलो ये लड़की मेरी रेपुटेशन को टॉप पर लेकर जाएगी, पर साथ ही वो योशे को आगे बढ़ते हुए रोकने से कह रही थी कि ये मत भूलो कि तुम्हारी सोल मेरे कंट्रोल में है। अगर तुमने एक कदम भी मेरी मर्ज़ी के खिलाफ आगे बढ़ाया तो फिर मैं तुम्हारी सोल को डिस्ट्रॉय कर दूँगी। उनकी बातें सुनने के बाद योशे रुक तो गई थी, लेकिन वो ये कहती है कि अगर मैं यहाँ रुकी तो शर्म से मरने से अच्छा है कि आप मुझे ऐसे ही मार दें। अब ये देखने के बाद कि उसके सारे एफर्ट्स वेस्ट जा रहे हैं, मास्टर उससे इमोशनली ब्लैकमेल करना शुरू कर देती है कि मैंने दस सालों तक तुम्हारा ख्याल रखा, अपने सारे के सारे एफर्ट्स तुम्हारे पीछे यूज़ किए, दस सालों तक तुमसे उम्मीद लगा के रखी तो क्या तुम वो सारे एहसान भूल कर मुझे यूँ ही छोड़कर चली जाओगी? क्लैन मास्टर की ऐसी बातें सुनने के बाद येशे रुक जाती है तो मास्टर उसे फिर से बहलाना शुरू कर देती है। पर उनके कुछ बोलने से पहले ही योशे का कहना था कि मैं यहाँ सिर्फ़ मास्टर की वजह से रुक गई थी, अगर वो यहाँ नहीं होती तो मैं कब का इस जगह को छोड़कर चली गई होती। योशे की ऐसी बातें सुनने के बाद लीडर को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, पर वहीं दूसरी तरफ़ शुए कहती है कि मैं अपनी मास्टर को ढूँढने निकलूं और कहीं मुझे ये ना पता लग जाए कि उन्हें गायब करने के पीछे आपका हाथ है। अगर ऐसा हुआ तो फिर आपकी खैर नहीं। और ये बात वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में बोल रही थी। उसके वहाँ से निकलते ही लीडर अपने पास से उसका सोल स्टोन बाहर निकाल कर उस पर स्पेल कास्ट करने लगती है, जिसके बाद तो आगे बढ़ते हुए शुए के ऊपर एक फॉर्मेशन तैयार हो गया था जो कि उसे चेन से बांधने लगता है। वो अपने आइस फ्यूनिक्स का यूज करते हुए इस अटैक को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करती है, पर इससे कोई फायदा नहीं होता, उसकी सोल बुरी तरीके से ट्रैप हो जाती है। ये देखने के बाद शे सेंसलेस होते हुए ये कह रही थी कि बार बार ये सोल मुझे कंट्रोल कर लेता है। तभी लीडर के सामने एक मिस्टीरियस सा पर्सन आ गया था, जिससे पता लगता है कि लीडर इसके लिए काम करती है। दूर से हमें हानशाओ को दिखाया जाता है, उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कि उसे भी कोई कंट्रोल कर रहा है और उसकी पावर काफी ज्यादा अनस्टेबल हो गई है। तभी वही मिस्टीरियस सा पर्सन हानशाओ के सामने भी आ गया था, जिसे देखकर वो उसके आगे झुकते हुए कह रहा था कि मास्टर आप यहाँ पर। ये उसका मास्टर तो उसे तकलीफ देते हुए कहता है कि तुम अभी भी काफी ज्यादा कमजोर हो, जबकि तुमने बहुत सारे सोल को एब्जॉर्व किया है, तुम्हारी कल्टीवेशन तो बहुत ज्यादा खराब है, अब इसके लिए तुम्हें क्या सजा देनी चाहिए। इस पर्सन से हान शाओ काफी बुरी तरीके से डर रहा था। दूसरी तरफ ये पर्सन कहता है कि तुम मेरे सर्वेंट होकर भी पावरफुल नहीं बने, अपने बड़े भाई से कुछ सीखो, एटलीस्ट उसके जितना तो नहीं लेकिन उसके जैसा तो बन ही सकते हो ना। ये मास्टर तो हान शाओ के पास से उसकी सोल्स भी ले चुका था जो उसने कलेक्ट की थी। हान शाओ अपने मास्टर की बातें सुनने के बाद गुस्सा तो काफी होता है, लेकिन फिर भी काफी पोलाइटली कह रहा था कि अच्छा वो आपने मेरी जान छोड़ दी, पर क्या आप बता सकते हैं कि आप अचानक से यहाँ पर क्यों आए? अगर कोई जरूरी काम करवाना है तो आप मुझे ऑर्डर दे सकते हैं। पर उसके मास्टर कह रहे थे कि कल्टीवेशन की जर्नी में उन्हें और ज्यादा आगे बढ़ना है और इस रास्ते में दो चीजों की जरूरत पड़ती है, एक तो हार्डवर्क की और दूसरा चांस की। तो उन्होंने ये सोचा कि क्या पता बाहर निकल के चलने से उन्हें चांस मिल जाए, और देखो उन्हें चांस मिल गया। उन्हें हान शाओ के पास से काफी सारी सोल्स मिल गई। उनके जाने के बाद हान शाओ काफी ज्यादा गुस्सा कर रहा था, पर उसके हाथ में कुछ करने के लिए खास है नहीं। हमें टियानियन पवेलियन का सीन दिखाया जाता है, जहां मार्केट में मौजूद लोगों के मुंह से बातें सुनने को मिलती है कि टियानियन पवेलियन ने अपने सीक्रेट टेक्निक्स को रिवील कर दिया है, जिससे कि नॉर्मल कल्टीवेटर उन टेक्निक का यूज करते हुए पावरफुल हो जाए और वो कॉन्फ्रेंस में आए वांग हाओ पर अटैक करके उसके लिए इस कॉन्फ्रेंस को मुश्किल बना दे। सभी लोग इसी बारे में बात कर रहे थे, पर साथ ही सभी को यहाँ पर ये भी मालूम था कि वांग हाओ कितना ज्यादा पावरफुल है, इसलिए वो सभी एक दूसरे को हौसला देने लगते हैं कि इस टेक्निक के जरिए तो वो लोग वांग हाओ को यूं हरा देंगे। आफ्टर ऑल उसके सेट में बहुत सारी खूबसूरत लड़कियां और ट्रेजर मौजूद है। ये सारी खबर काफी सारे एल्डर्स के कानों तक जाती है कि डोंगशेंग पवेलियन में बहुत सारा ट्रेजर मौजूद है। वहीं हमें एक ओल्ड मैन को दिखाया जाता है जो कि कल्टीवेशन करते हुए ब्रेक थ्रू करके फर्स्ट लेवल ऑफ जियोन रियल्म पर पहुंच जाते हैं, और ऐसा उस सीक्रेट टेक्निक की वजह से हुआ था जो कि तियानिन पवेलियन ने रिवील किया है। उनके काफी सारे स्टूडेंट इसी टेक्निक का यूज करते हुए अपनी कल्टीवेशन को इंक्रीज कर रहे थे और वो उन्हें इस बात की शाबाशी देने लगते हैं। पता लगता है कि तियानिन पवेलियन में होने वाले कॉन्फ्रेंस को ये मुफेंग नाम का बंदा हैंडल करने वाला था और उसने इस कॉन्फ्रेंस के लिए अपने काफी सारे ट्रम्प्स कार्ड को छुपा के रखा है। उसकी बातें सुनने के बाद ओल्ड मैन उसे काफी ज्यादा इम्प्रेस नजर आ रहा था। तभी अचानक से उन सभी को छोटू ड्रैगन के नीचे गिरने की आवाज सुनाई देती है, जो कि वांग हाओ पे गुस्सा करने लगता है कि कैसे फॉर्मेशन का यूज किया है तुमने, जो कि मेरे ड्रैगन होने की रेपुटेशन को मिट्टी में मिला देता है, मुझे तो उड़ने का मौका भी नहीं मिलता, सीधा जमीन पे लाके पटक देता है। वांग हाओ और उसकी टीम को वहाँ देखने के बाद वहाँ मौजूद सारे लोग खुश हो जाते हैं। वहाँ पर तो एक बंदा तीन दिन और तीन रातों से वांग हाओ का वेट कर रहा था। ये सभी वांग हाओ को देखने के लिए नहीं बल्कि उसके साथ फाइट करने के लिए वेट कर रहे हैं। ये नजारा देखने के बाद तो वुफेंग कहता है कि अब तो बहुत दिलचस्प सिनेरियो हमारे सामने आने वाली है। इधर दूसरी तरफ वांग हाओ छोटू ड्रैगन को अपने कंधे पे बिठाते हुए कह रहा था कि तुम ड्रैगन लॉर्ड हो, तुम ऐसे नॉर्मल पीपल के सामने उड़कर क्यों अपनी रेपुटेशन खराब कर रहे हो, इसलिए अपनी पावर को थोड़ा छुपा के रखो, जब वर्थ होगा तब दिखा देना। अब स्पिरिचुअल वर्ल्ड के लॉर्ड वाली बात सुनने के बाद हमारी याओ कहती है कि छोटू ड्रैगन, ये सपना बहुत खूबसूरत है, लेकिन देखना मत। यहाँ दूसरी तरफ़ डेविल डीमन को दिखाया जाता है, जो ये कह रहा था कि एक बार मेरी बहन मिल गई ना तो इस पूरी जगह को आग लगा दूँगा। पर वांग हाओ इतना समझदार है, वो कहता है कि ताई यू कियान बेवकूफ़ तो नहीं होगी। अब उसने हमें यहाँ इतने अच्छे वक्त पे बुलाया है तो ज़ाहिर सी बात है प्लानिंग तो पहले से ही करके रखी होगी ना। वांग हाओ की बात पूरी हुई भी नहीं थी कि पीछे से कोई उसके ऊपर स्नीक अटैक कर देता है, जिसे वांग हाओ ने काफ़ी चौकन्ना होकर डिस्ट्रॉय कर दिया था। इस अटैक की वजह से आसपास जो नॉर्मल लोग घूम रहे थे, वो डर के वहाँ से भागना शुरू कर देते हैं। यहाँ पर हमें ब्रदर की को भी दिखाया जाता है, जो इनविजिबल होकर उनका पीछा कर रहे थे। पता लगता है कि वांग हाओ पे अटैक करने वाला वही छोटू सा मोटू सा आदमी है, जो कि वांग हाओ से कहता है कि तुमने लोअर वर्ल्ड में मेरे काफ़ी सारे डिसाइपल्स को मारा है, अब मैं उनसे तुम्हारा बदला लूँगा। उस छोटू मोटू मैन को देखने के बाद हमारा छोटू ड्रैगन कहता है कि वांग हाओ इसकी कल्टीवेशन ज़्यादा नहीं है, इसलिए तुम चाहो तो इसके साथ थोड़ी देर खेल सकते हो। वैसे भी हमने बहुत दिनों से खेला नहीं है। हमारे वांग हाओ का भी कुछ यही ख्याल लग रहा था। वहीं दूसरी तरफ़ ये बंदा गुस्से में वांग हाओ से कहता है कि अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारी जान बख्श दूँ तो फिर तुम्हारे पवेलियन में मौजूद सारा ट्रेजर मेरे हवाले कर दो। याओ याओ तो कह रही थी कि कैसा हो कि ट्रेजर लेने के लिए तुम अपने पास से कुछ सामान भी निकालो मतलब पैसे दो और सामान लो। ये बात सुनने के बाद उसको गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि जल्दी से अपना सारा ट्रेजर मेरे हवाले करो, इससे पहले कि ऊपर मौजूद मैं अपने सारे डिसाइपल्स को ऑर्डर दे दूँ। पर फिर वांग हाओ उन्हें बिजली का झटका देते हुए ज़मीन पर गिराकर कह रहा था कि तुम बात करते रहो, इन्हें ऑर्डर मैं दे दूँगा। अब वांग हाओ की इस हरकत से ये बंदा काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होते हुए अपनी सारी पावर को रिलीज़ करना शुरू कर देता है। उसकी पावर देखने के बाद तो वू फेंग नाम का ये बंदा काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा था। वहीं वांग हाओ और छोटू ड्रैगन उसे बड़े गौर से देख रहे थे। छोटू ड्रैगन तो ये देखकर इंप्रेस हो जाता है कि इसने खड़े खड़े ब्रेक थ्रू कर लिया। छोटू ड्रैगन तो कह रहा था कि वाओ, तियानियन पवेलियन तो सच में बहुत ज़्यादा मैजिकल है। तभी वो बंदा काफ़ी बड़ा और पावरफुल थंडर फॉर्मेशन क्रिएट कर लेता है। ये फॉर्मेशन देखने के बाद तो बाकी सारे लोग इंप्रेस हो रहे थे, क्योंकि उसमें से काफ़ी बड़ी स्पिरिचुअल स्वॉर्ड बाहर निकलती है। उसे देखने के बाद हमारा छोटू ड्रैगन कह रहा था कि वांग हाओ ये सिक्स लेवल पर है। इधर ये बंदा हँसते हुए कहता है कि देखा मेरे स्काई टेक्निक को, ये थ्री लेयर स्काई टेक्निक, इसके एक अटैक से तुम्हारा नामो निशान मिट जाएगा। वो तो ये बोलते हुए भी अटैक कर रहा था कि अब डॉनशिंग पवेलियन का सारा ट्रेजर मेरा होने वाला है। वांग हाओ उस बंदे के स्वॉर्ड अटैक को अपने थंडर ड्रैगन से रोकता है। ये अटैक डिस्ट्रॉय होने के बाद वो पर्सन ज़मीन पर आकर गिर गया था। उसकी ऐसी हालत देखने के बाद वो फैन कह रहा था कि लगता है ये बंदा बहुत स्ट्रांग है, इससे जीतना आसान नहीं होने वाला। वो लोग यहाँ पर वांग हाओ के नाम से उड़ रही अफवाह के बारे में बात कर रहे थे, जहाँ गॉड ऑफ़ वेल्थ क्लब के मेंबर को मारने की सारी अफवाह इनके कानों तक पहुँच गई थी। वो लोग सोचते हैं कि ये बातें सच में सच तो नहीं है। यहाँ वांग हाओ उन सभी को फाइट करने का इरादा देखकर कहता है कि जिस जिसको भी डॉनशेंग पवेलियन से कोई लेना देना है ना, वो आराम से मेरे सामने आकर मुझसे दोस्ती कर सकता है और मैं डॉनशेंग पवेलियन का ओनर होने के नाते उनका स्वागत काफ़ी अच्छे से करूँगा। अब यहाँ किस दोस्ती की बात हो रही है और किस स्वागत की बात हो रही है ये तो आपको अच्छे से पता है। पर साथ ही वो वुफेंग की तरफ़ इशारा करते हुए कह रहा था कि अगर किसी के कुछ और इरादे हैं ना तो फिर मेरी नाराज़गी और ज़्यादा गुस्से का कारण मत पूछना। वांग हाओ की इतनी प्यारी धमकी सुनने के बाद हमारा डेविल डीमन कहता है कि कुछ तो बात है इस लड़के में। यहाँ मौजूद सभी की प्लानिंग पर पानी फेर दिया इसने अपने एक अटैक से। तभी अचानक से वांग हाओ के हाथ में एक पैम्पलेट आता है, जिसे पढ़ने के बाद वांग हाओ बता रहा था कि यूशे गायब हो रखी है। ये सुनने के बाद तो डेविल डीमन के होश उड़ जाते हैं और सभी के शॉकिंग रिएक्शन के साथ ये वाला एपिसोड हो जाता है खत्म। आपको एक्सप्लेनेशन कैसी लगी comment करके जरूर बताना। साथ ही वीडियो से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इंस्टा का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। ये सीरीज ऑन गोइंग है और इसका लेटेस्ट एपिसोड मंडे को आएगा। तब तक के लिए bye bye, tata, take care.